सो गाइस, सबसे पहले आप यहाँ पे देख लो पंद्रह हजार का लोन मुझे मिला है, ठीक है दोस्तों, पंद्रह हजार का लोन मुझे मिला है सिर्फ मेरे Aadhaar card, PAN card, selfie से। ना मैं इसमें कोई बैंक स्टेटमेंट दिया हूं, ना ही कोई सैलरी स्लिप दिया हूं। आपको भी ये एप्लीकेशन बहुत इजीली लोन दे देगा, लाखों का लोन देता है ये एप्लीकेशन। मुझे तो कम लोन मिला है, लेकिन आपको ज्यादा लोन भी मिल सकता है। सो गाइस, अगर आपको भी चाहिए लोन तो इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखिएगा, एंड तक देखिएगा। चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। आज मैं आपको पूरा डिटेल में शेयर करने वाला हूं कि आपको कैसे लेना है इस एप्लीकेशन से लोन। बहुत बढ़िया, बहुत बेहतरीन लोन एप्लीकेशन है। आप लाइव देख रहे हो गाइस, मुझे मिला है, कैसे मिला है, सब कुछ मैं आपको डिटेल में शेयर करूंगा। आपको कैसे लोन लेना है सब कुछ डिटेल में शेयर करूंगा। लेकिन गाइस उससे पहले, लोन लेने से पहले आप कुछ बातों का जरूर ध्यान रखिएगा। अगर आप लोन का टाइम टू टाइम रिपेमेंट कर सकते हो, समय से लोन का ईएमआई चुका सकते हो, तभी लोन के लिए अप्लाई करिएगा, तभी लोन लीजिएगा। सही में कोई इमरजेंसी होगा, आपको पैसों की जरूरत होगी, तभी लोन लीजिएगा। और कोई भी लोन एप्लीकेशन अगर आपको लोन देने से पहले आपसे एक रुपया मांगे प्रोसेसिंग फीस या फिर सिक्योरिटी मनी के नाम पे, तो बिल्कुल मत दीजिएगा। चलिए दोस्तों, आप फटाफट से जान लेते हैं कौन सा है ये लोन एप्लीकेशन, कैसे मुझे लोन मिला है, कैसे आपको लोन मिल सकता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइज, आज के इस वीडियो में मैं इसी एप्लीकेशन का रिव्यू करने वाला हूं। ये एप्लीकेशन 100% गाइज जो है डिजिटली एप्लीकेशन है, कोई भी पेपर वाला काम नहीं है, सब कुछ पेपरलेस है, ठीक है। आपको यहाँ से ठीक ठाक लोन मिल सकता है, सब कुछ डिजिटली है, कोई भी पेपर वाला काम नहीं है, कोई भी पेपर वर्क आपको नहीं करना है मैनुअली, सब कुछ यहाँ पे डिजिटली है। टेन्योर मिनिमम तीन महीने से लेकर चौबीस महीने तक का बना देगा ये एप्लीकेशन। यहाँ से आपको शॉर्ट टर्म लोन मिल सकता है, वन टाइम रिपेमेंट का ऑप्शन मिल सकता है। थोड़ा सा नीचे चलेंगे तो यहाँ पे देख लीजिए गाइज, यहाँ पे थोड़ा सा इनके लैंडिंग पार्टनर्स के बारे में जानते हैं, इनकी एनबीएफसीज के बारे में जानते हैं। बहुत सारे एनबीएफसी से इनका टाई अप है। यहाँ पे गाइज इनकी चार पाँच एनबीएफसी हैं, ठीक है। नाम आप सबका पढ़ लेना, ये इनके लैंडिंग पार्टनर्स हैं। इन्हीं एनबीएफसीज के थ्रू आपको ये एप्लीकेशन लोन दिलाता है। बाकी गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे तरीके का आपको यहाँ से इस एप्लीकेशन से लोन मिल जाता है। लेकिन सबसे बढ़िया, सबसे अच्छी चीज़ इसमें देखने वाली ये है कि यहाँ पे गाइज आपको ये एप्लीकेशन सिर्फ आपके Aadhaar card, PAN card, selfie से भी लोन दे देता है। बैंक स्टेटमेंट डालोगे तो और लिमिट आपकी बढ़ जाएगी, लेकिन अगर बैंक स्टेटमेंट नहीं डालोगे फिर भी आपको छोटा मोटा लोन मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए गाइज, आपको केवाईसी में आधार कार्ड देना है, पैन कार्ड देना है, ई साइन करना है, जो कि आपके आधार कार्ड से जो आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उससे ओटीपी आएगा वो डालना, ई साइन करना, Aadhaar card, PAN card, selfie डाल के लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। साथ में बैंक स्टेटमेंट दे दोगे तो और अच्छी बात है। इनके कस्टमर सपोर्ट का यहाँ पे नंबर है, आप चाहो तो गाइज इनके कस्टमर सपोर्ट से कॉन्टैक्ट नंबर से भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो, या फिर मेल आईडी दिया है, मेल से भी संपर्क कर सकते हो। ऐप परमिशन की बात कर लें, camera, location, phone, SMS, storage, other, सबका परमिशन आपसे मांग रहा है, लेकिन कहीं भी कॉन्टैक्ट लिस्ट का परमिशन नहीं मांग रहा है। अगर मांगेगा भी तो कुछ करेगा नहीं, क्योंकि एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है। गाइज ये फेक एप्लीकेशन नहीं है कि अगर आप लोन टाइम पे नहीं चुकाओगे तो आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट को कॉल करके अंड बंड गाली गलौज करेगा, ऐसा कुछ नहीं करेगा। लीगली लड़ सकता है, लीगल एप्लीकेशन है, एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है, तो सारे बड़े सिटीज़ में लोन देता ही होगा। बट एक बार आप लोन के लिए अप्लाई करके चेक कर लेना आपके सिटी में लोन देता है कि नहीं देता है।
शॉर्ट टर्म लोन आपको मिल सकता है मैक्सिमम पचास हज़ार रुपये तक का, वन टाइम रिपेमेंट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, नब्बे दिन के लिए लोन आपको मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए, और यहाँ पे गाइस थोड़ा सा नीचे चलेंगे तो तीन महीने से लेकर चौबीस महीने तक का मैक्सिमम यहाँ पे रिपेमेंट का आपको टाइम मिल जाता है देखने के लिए। एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है, मैं फिर से बोलूँगा, आवर लैंडिंग पार्टनर्स, इनके लैंडिंग पार्टनर्स का नाम है, मैं फिर से आपको एक बार बता दिया। एग्जाम्पल देके ये लोग बहुत कुछ समझाए हैं, यहाँ पे वन टाइम रिपेमेंट का क्या क्या है, कैसा ऑप्शन है, ये सब चीज़ों का ये सब ये लोग बताए हैं। एग्जाम एग्जाम्पल में यहाँ पे देख लीजिए, टर्म लोन भी है एक कोई, जो कि आपको तीस हज़ार तक का मिल सकता है नब्बे दिन के लिए, ओके। और यहाँ पे गाइस थोड़ा सा और नीचे अगर हम चलते हैं तो यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो गाइज़ ये एप्लीकेशन में अभी यहाँ पे कहीं दिख नहीं रहा है कि मैक्सिमम कितने का लोन देगा, लेकिन ये एप्लीकेशन आपको मैक्सिमम दो लाख रुपए तक का लोन दे देता है। अभी मैं आपको खुद दिखा दूंगा, बता दूंगा कैसे आपको दो लाख तक का लोन मिलेगा। ये एप्लीकेशन आपको दो लाख रुपए तक का लोन दे सकता है सिर्फ आपके Aadhaar card PAN card selfie से। Aadhaar card PAN card selfie से तो दस बीस हज़ार का ही देगा, लेकिन अगर आप बैंक स्टेटमेंट डाल दोगे तो अच्छा खासा लोन दे देगा। मैं बैंक स्टेटमेंट नहीं डाला हूँ, मुझे पंद्रह हज़ार का लिमिट आया है, मैं आपको अभी दिखाता हूँ सब कुछ, ठीक है। तो इस एप्लीकेशन का पहले नाम मैं आपको बता देता हूँ, इसका नाम है पे मी Personal Loan App, ठीक है। पे मी Personal Loan App 3.8 की रेटिंग है, 5 मिलियन प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। 3.8 की रेटिंग है, 5 मिलियन प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। बाकी गाइस यहाँ से नीचे से आप सी ऑल रिव्यूज़ करके रिव्यूज़ वगैरह पढ़ लेना, रेटिंग वगैरह देख लेना, देन आप लोन के लिए अप्लाई करना। अब मैं आपको ये एप्लीकेशन ओपन करता हूँ और दिखाता हूँ कि मुझे भैया ये कितने का लोन दे रहा है अभी के टाइम में। काफ़ी ज़्यादा बढ़िया एप्लीकेशन है गाइस। मैं मैं यहाँ पे कोई अपना बैंक स्टेटमेंट नहीं डाला हूँ, लेकिन फिर भी मुझे ठीक ठाक लोन दे रहा है। अगर गाइस मैं आपको यहाँ पे अपना बैंक स्टेटमेंट डाल के दिखाऊं तो मुझे ज़्यादा लोन मिल जाएगा। देख लीजिए यहाँ पे दो लाख का लोन मिलेगा अप टू ट्वेल्थ मंथ, मतलब कि चौबीस घंटे के अंदर अंदर मुझे ये दो लाख का लोन मिल जाएगा बारह महीने के लिए। अप्लाई नाउ पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे देख लीजिए मैं कोई भी बैंक स्टेटमेंट नहीं डाला हूँ, पेंडिंग दिखा रहा है। मैं यहाँ से बैंक स्टेटमेंट ऐड करूंगा, मेरे बैंक स्टेटमेंट पे डिपेंड करता है मेरा इनकम देख के ये लोग दो लाख का लोन अप्रूव करते हैं कि नहीं करते हैं। लेकिन ये देख लीजिए पंद्रह हज़ार का लोन मेरा अप्रूव है। गेट नाउ पे क्लिक करूंगा, यहाँ से मैं एक हज़ार से लेके पंद्रह हज़ार रुपये तक का लोन ले सकता हूँ, ठीक है। ऐसे मैं आपको दिखा देता हूँ, ऐसे देख लो, ले सकता हूँ। अगर मैं पूरा पंद्रह हज़ार का लोन लेता हूँ गाइस, ठीक है, यहाँ से अगर मैं पूरा पंद्रह हज़ार का लोन लेता हूँ तो यहाँ पे देख लीजिए रिपेमेंट मुझे करना होगा पंद्रह हज़ार दो सौ चौंसठ रुपये और इंटरेस्ट रेट लगेगा zero point one one percent का पर डे का। प्रोसेसिंग फीस अट्ठारह सौ रुपये, G S T on processing fees तीन सौ चौबीस रुपये, टोटल प्रोसेसिंग फीस इक्कीस सौ चौबीस रुपये, टोटल डिसबर्स अमाउंट मेरे बैंक में जो पैसे आएंगे, पंद्रह हज़ार का लोन लूँगा, मेरे बैंक में पैसे आएंगे बारह हज़ार आठ सौ छिहत्तर रुपये और मुझे रिपेमेंट करना है टोटल तीन महीने में, और तीन महीने में मुझे कितना चुकाना है गाइस, पंद्रह हज़ार दो सौ चौंसठ रुपये। मतलब लगभग लगभग मेरा जो है ज़्यादा पैसा इसमें जा रहा है वो गाइस जा रहा है, जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ गाइस लगभग दो हज़ार के आसपास, दो हज़ार पच्चीस सौ के आसपास, ठीक है। बाकी मैं ऐसे ही आपको बता रहा हूँ, मैं कोई कैलकुलेशन नहीं कर रहा हूँ, लेकिन हाँ यहाँ पे मेरा दो हज़ार से पच्चीस सौ के बीच बीच में मेरा ज़्यादा पैसा लग रहा है तीन महीने में, क्योंकि मेरे बैंक में आएंगे बारह हज़ार आठ सौ छिहत्तर रुपये, मुझे टोटल रिपेमेंट करना है पंद्रह हज़ार दो सौ चौंसठ रुपये।
यहाँ पे मैं पहले रीज़न डालूंगा किस रीज़न से लोन ले रहा हूँ, इमरजेंसी एक्सपेंस लिख देता हूँ। फिर यहाँ से मैं कंटिन्यू करूँगा तो यहाँ पे गाइस यहाँ पे मैं set auto debit, auto debit अपना लगाऊंगा अपने एटीएम कार्ड से, डेबिट कार्ड वगैरह से। फिर मेरा ये लोन ये लोग मेरे बैंक में डिसबर्स कर देंगे, बैंक अकाउंट वगैरह सब कुछ मैं इसमें डाल दूंगा। तो लेकिन गाइस मुझे इस लोन को अपने बैंक में नहीं लेना है, मेरा ऑलरेडी बहुत सारा लोन चल रहा है, मैं सिर्फ आप लोगों के लिए, देखिए यहाँ से बैंक सेलेक्ट करने के लिए आ गया, मैं अपना बैंक सेलेक्ट करूँगा, बैंक अकाउंट नंबर वगैरह डालूंगा, रजिस्टर्ड नाउ पे क्लिक करूँगा, मेरे बैंक में ये लोग पैसा भेज देंगे। बारह हज़ार कितना था अभी मैं आपको दिखाता हूँ, एक मिनट। मेरे बैंक में ये लोग पैसा, देखिए मेरा ये सैंक्शन लेटर है, ओके। अब ये लोग मेरे बैंक में पैसा भेज देंगे बारह हज़ार आठ सौ छिहत्तर रुपये, जैसे ही मैं अपना बैंक अकाउंट नंबर वगैरह सब कुछ डालूंगा इसमें, बैंक अकाउंट डिटेल्स। लेकिन मुझे ये लोन चाहिए नहीं क्योंकि गाइस मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, अगर चाहिए होगा तो मैं ले लूँगा, लेकिन अभी मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। आपको लोन चाहिए तो आप इस एप्लीकेशन से ले सकते हो। मेरा अप्रूवल आया था, मैं आप सभी लोगों को दिखा दिया। बाकी इस एप्लीकेशन से लोन ना मिले तो मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक बहुत ही बेहतरीन लोन एप्लीकेशन का लिंक आपको मिल जाएगा, जिसका नाम है Truebalance. True Balance application अगर आपको कोई भी लोन नहीं दे रहा है फिर भी लोन दे देगा, सिर्फ आपके Aadhaar card, PAN card, selfie से, ना कोई बैंक स्टेटमेंट देना है, ना ही कोई सैलरी स्लिप देना है। Truebalance एप्लीकेशन में गाइस दो तरीके के लोन मिलते हैं, एक लेवल अप लोन, एक कैश लोन। कैश लोन लोगे तो हो सकता है वहाँ पे आपको बैंक स्टेटमेंट देना पड़े, क्योंकि Truebalance एप्लीकेशन आपको स्टार्टिंग में ही कैश लोन ज़्यादा ऑफर करता है, दैट्स वाई आपसे बैंक स्टेटमेंट लेता है। अगर आपके पास बैंक स्टेटमेंट नहीं है तो आप Truebalance एप्लीकेशन का दूसरा वाला लोन ले सकते हो गाइस, जिसको लेवल अप लोन बोलते हैं। लेवल अप लोन आपको स्टार्टिंग में कम मिलेगा, दो चार हज़ार का मिलेगा, लेकिन जैसे जैसे गाइस आप लोन का रिपेमेंट करते जाओगे आपका लेवल बढ़ता जाएगा। टोटल ग्यारह लेवल होते हैं गाइस, जैसे ही आप ग्यारह लेवल पर पहुँचते हो मैक्सिमम एक लाख रुपये तक का लोन आप ले सकते हो, ठीक है। तो गाइस Truebalance एप्लीकेशन से आप इजीली लोन ले सकते हो। मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के देख लिंक से अगर आप डाउनलोड करके लोन के लिए अप्लाई करते हो, लिंक है मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो बहुत ज़्यादा चांस रहेगा आपको लोन मिलने का। Truebalance एप्लीकेशन में गाइस मैं आपको ये भी बता दूं गाइस कि जो Truebalance एप्लीकेशन है इसमें थोड़ा सा इंटरेस्ट रेट ज़्यादा है, बट गाइस आपको मिनटों में लोन मिल जाता है। और सबसे अच्छी बात, अगर आपका सिबिल स्कोर कम है, सिबिल स्कोर खराब है, फिर भी आपको लोन मिल जाएगा। हालांकि बहुत ज़्यादा सिबिल कम है, बहुत ज़्यादा खराब है, तब तो लोन नहीं मिलेगा, लेकिन थोड़ा बहुत कम है, थोड़ा बहुत खराब है तो डेफिनेटली आपको Truebalance application level up loan दे देगा, ठीक है। सो गाइस लिंक है मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, Truebalance एप्लीकेशन का डाउनलोड करो, लोन के लिए अप्लाई करो। आज के वीडियो में बस यही था गाइस, आई होप आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा कैसे लोन वगैरह लेना है। Truebalance से भी आप ले सकते हो गाइस। चलिए मिलते हैं किसी और नेक्स्ट यूजफुल वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।